Hello guys, my name is Sachin Kumar and I am the teacher for biology from BBC Group. Guys, इस चैप्टर का नाम है ह्यूमन रिप्रोडक्शन और हम अब तक डिस्कस कर चुके हैं क्या मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को। इसके बाद में हमने डिस्कस किया है आपका फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। ये हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है मेरे बाब। अब क्या करना है बाबू आपको, अब आगे हमको पढ़ना है, एक आपका नया हेडिंग है, नए पेज से लिखना है आपको गैमेटोजेनेसिस। गैमेटोजेनेसिस मैंने बताया पहले आपको कि जेनेसिस का मीन्स क्या होता है, कि जिस भी वर्ड के पीछे लगा हुआ है समझ जाओ उसका निर्माण होना या उसका फॉर्मेशन होना। तो gametogenesis means the formation of gametes. Clear guys, the formation of gametes is called gametogenesis. अब बेटा आपको कुछ कुछ याद आ रहा होगा, हमने यही वर्ड यही टर्म यूज किया था आपके फर्स्ट चैप्टर में, जिसमें आपने पढ़ा था कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। याद आ रहा है कुछ? सेक्सुअल एसेक्सुअल वाला चैप्टर जो सबसे पहला था वो पढ़ा था, और सेक्सुअल में ही हमने आपको पढ़ाया था कि गैमेटोजेनेसिस होता है, फिर ट्रांसफर ऑफ गैमेट्स होते हैं, फिर फर्टिलाइजेशन होता है, उनका फ्यूजन होता है। समझ पा रहे हैं मेरी बात को? तो वहाँ पे आपने सिर्फ इतना ही नोटिस किया था कि जो मेल गैमेट्स बनते हैं जिनको स्पर्म कहते हैं ह्यूमन के अंदर, और फीमेल गैमेट्स को हम ओवम कहते हैं, ये पढ़ा था ना आपने। But what is the process of gametogenesis या what is the process of production of sperms या what is the process of production of ovums. तो यहाँ पर इसको क्लियर करने के लिए इसको पूरा डिटेल्ड रिव्यू जो करना है हमको यहाँ पे करना है। तो गैमेट्स किस तरह से बनते हैं इसका पूरा डीपली प्रोसेस जो है वो हम अब पढ़ेंगे। What is the gametogenesis, तो आपको पढ़-, बताना है कि the formation of gametes, the formation of gametes from, from, uh, genet-, genital epithelium. Epithelial क्या चीज़ है यहाँ पर? यहाँ पे एपिथेलियम भैया जो भी आपके, अ, ऑर्गन्स होते हैं उनकी जो सा-, आउटर लेयर्स में जो सेल्स होती हैं वो उनको हमने बोला है एपिथेलियल सेल्स। कोई टिश्यू होते हैं ना उसमें जो सेल्स हैं उनको बोला हमने एपिथेलियल सेल्स। तो मैंने दोबारा से देखो, कोई बात नहीं, दोबारा समझो। तो ये कैसा फॉर्मेशन या प्रोसेस है? ये प्रोसेस है, this is the process of gamete formation in the gonads कह सकते हैं। गोनाड्स मतलब जनन अंग, इन द गोनाड्स। गोनाड्स कौन कौन से हो गए आपके? टेस्टिस हो गए एक तो मेल, मेल के अंदर, और ओवरी हो गए बेटा फीमेल के अंदर, ठीक है ना। तो हम कह सकते हैं it is the process of gamete formation in the gonads in sexually reproduction animals, ठीक है। अब ये भी हम इसको तो देखो दो तरीके से बांट सकते हैं, हो तो होगा नहीं, एक तो मेल के अंदर हो गैमीट जेनेसिस, उसे क्या कहेंगे हम, स्पर्म जो बनते हैं उसको बोलेंगे बेटा spermatogenesis बोलेंगे उसको। और वहीं फीमेल के अंदर जो ओवम बनते हैं गैमीट्स, गैमीट्स ओवम है कि नहीं ओवरी के अंदर, तो ओवरी के अंदर जो गैमीट्स यानी कि ओवम जो बन रहे हैं उसको क्या बोलेंगे, उसको बोलेंगे ऊजेनेसिस।
मेरी बात समझ पा रहे हैं बेटे आप? गैमेटोजेनेसिस यानी गैमेट्स का बनना। अब गैमेट्स, मेल गैमेट क्या होता है? स्पर्म, यानी कि मेल के अंदर स्पर्म का बनना होता है spermatogenesis, वहीं फीमेल के अंदर ओवम का बनना होता है oogenesis. समझ पाए मेरी बात को? अब आपको नया हेडिंग क्या लिखना है, spermatogenesis समझ लेना है आपको, spermatogenesis. बेटा मैं आपको नोट्स भेज रहा हूँ, फोटो खींच के आपको वीडियो देखनी है एक से दो बार और फिर नोट्स उसमें लिखने हैं। spermatogenesis होता क्या है समझो, the process of formation of sperms, इतना ही समझना है। The process of formation of sperms from spermatogonia, from spermatogonia is called spermatogenesis. Simple वो परिभाषा है, आपको इतना ही लिखना है, एक वर्ड एक लाइन की परिभाषा है, ये आपको याद रखनी है। अब मैं आपको सिर्फ एक डायग्राम बना के समझाऊंगा कि इस तरी-, इसमें किस तरीके से स्पर्म का फॉर्मेशन हो रहा है। देखो सबसे पहले हर spermatogenesis हो या oogenesis हो, इसके अंदर ना तीन, इसके पूरे प्रोसेस को हम तीन फेसेस में डिवाइड कर सकते हैं। पहला फेज कौन सा होता है? पहला होता है मल्टीप्लिकेशन फेज, मल्टीप्लिकेशन फेज बोलेंगे आप इसको। सेकंड जो होता है वो होता है आपका बेटा ग्रोथ फेज, ग्रोथ फेज। और नंबर थर्ड लास्ट में जो होता है ये होता है आपका मैचुरेशन फेज। तो ये तीन फेज तो आपको हर किसी को कंठस्थ होना है। ये तीन फेज के नाम हैं और ये आपके spermatogenesis से भी बिलोंग करेंगे और यही तीनों फेज आपके oogenesis से भी बिलोंग करेंगे। मैं ये शॉर्ट में यार क्या लिखता हूँ मैं इनको, मू ग्रो मा, मू मल्टीप्लिकेशन, ग्रो ग्रोथ फेज, मा मैचुरेशन फेज। तो मैं इसे मुँह ग्रो मा बोलता हूँ कि चाहे spermatogenesis हो रही हो या oogenesis हो रहा हो, दोनों में क्या होना है, मुँह ग्रो मा, मुँह ग्रो मा, मुँह ग्रो मा होना है। ठीक है जी। अच्छा, अब आते हैं मेन चीज़ की ओर। देखो सबसे पहले मैंने क्या बताया आपको, जो आपकी जो टेस्टीज हैं, टेस्टीज में क्या है, एपिथेलियल सेल्स हैं, वो भी कौन सी, जर्मिनल एपिथेलियल, जिनसे जर्म, जो कि जर्मिनेट हो सकती हैं। तो जो मेल जर्मिनल एपिथेलियल सेल्स को मैंने एक यहाँ पे ले लिया, this is the male की क्या है, जर्मिनल सेल। ये कहाँ से मिली आपको? आपने पढ़ा है स्ट्रक्चर ऑफ टेस्टिस, और टेस्टिस का जो जर्मिनल एपिथेलियल टिश्यूज हैं उसकी एक सेल हमने यहाँ पे बना लिया है। ठीक है, अब क्या होगा, इसी को हम क्या कहते हैं बेटा, स्पर्मेटोगोनिया। क्या कहते हैं, स्पर्मेटोगोनिया भी इसको हम बोलते हैं। अब देखो ये स्पर्मेटोगोनिया में लगातार क्या होना है, इसमें सेल डिवीजन्स होने हैं, एक से दो बन जाएंगी, फिर से सेल डिवीजन होगा मेरे बेटे तो दो से चार बन जाएंगी। ये डिप्लॉयड है नेचर में, टू एन है तो इसकी ये भी टू एन बनी, ये भी टू एन, ये भी टू एन, ये भी टू एन, ये भी टू एन। मतलब ये कौन सा डिवीजन हुआ, अपने इलेवेंथ क्लास में ध्यान होगा आपको, इसे बोलते हैं माइटोसिस।
भाई एक सेल से दो डॉटर सेल्स का फॉर्मेशन, वो भी सेम क्रोमोसोम्स में, तो इसको माइटोसिस कहते हैं। वही प्रोसेस यहाँ पे हुआ, इसको भी बोलेंगे हम बेटा माइटोसिस प्रोसेस हुआ है। टू एन तो समझ रहे हैं ना आप मेरी बात, यानी कि डिप्लॉयड नेचर की सेल है। डिप्लॉयड क्या है, मान लो कि एक ह्यूमन सेल की मैं बात करूं तो इसमें कितने क्रोमोसोम्स होते हैं, 46। तो इससे जो एक से दो सेल्स बन रही हैं डॉटर्स, इनमें भी 46 ही क्रोमोसोम्स होंगे। समझ पाए मेरी बात को? अभी प्रोसेस कैसे होता है ये तो पता है ना आपको, आपने पढ़ा है माइटोसिस मियोसिस का प्रोसेस इलेवंथ क्लास में ढंग से पढ़ा होगा, ठीक है। आपको याद आ रहा है बेटा प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज, कुछ याद आ रहा है? ये सारी चीज़ें आपने इलेवंथ क्लास में पढ़ रखी हैं। चलो, तो ये कौन सी, ये क्या हुआ यहाँ पे मल्टीप्लाई हुआ नहीं हुआ, एक जो मेल सेल जर्म सेल थी या स्पर्मेटोगोनिया हम इसको बोलें, तो ये क्या हुआ, इसमें एक से बहुत सारी बन गई, यानी कि मल्टीप्लाई हुआ है। तो this is known as, this phase is known as multiplication phase, multiplication phase. Clear guys? अब क्या होगा, सपोज करो मैंने यही एक सेल ले ली है, ये चार, ये चलो चारों लेते हैं, चारों सेल्स ही क्या करेंगे, अपने आप को बड़ा कर लेंगे, ये चारों ही बड़ा कर लेंगी। तो ये क्या है आपका, इन पे क्या हुआ, ग्रोथ हुआ है, तो ये हमारी कहलाएगी ग्रोथ फेज। ये बड़ा कैसे करती हैं, ये अपने अंदर जो प्रोटोप्लाज्म है उसको एग्रीगेट करती हैं, डिपॉजिट करती हैं और अपने साइज को इंक्रीज कर लेती हैं। तो ये ग्रोथ फेज हो गया। अब लास्ट में जो आपका नंबर थर्ड फेज था, मुँह ग्रो भी हो गया ग्रोथ फेज, माँ मतलब मैचुरेशन फेज आएगा। अब बेटा जो असली काम होना उस इस वाली फेज में आके होना, मैचुरेशन फेज। इसमें क्या होना, मान लो एक सेल मैं ले रहा हूँ, ये सेल में क्या होगा, इसमें होगा भैया मियोसिस, मियोसिस डिवीजन होगा। और ये कैसा होता है बेटा, आपको पता है कि इसमें एक से चार सेल्स बनती हैं आफ्टर टू फेजेस, दो इस चरण होते हैं इसके, उसमें चार सेल्स बनती हैं और पहले बनाएंगे एक से दो, फर्स्ट फेज में दो बनती हैं। तो ये तो डिप्लॉयड थी। अब डिप्लॉयड में क्या हुआ, यहाँ पे जो क्रोमोसोम्स का नंबर होता है वो हाफ होता है, तो ये जो सेल्स हैं ये बनाएंगे हैप्लॉयड, हाफ नंबर रहते हैं इसमें क्रोमोसोम्स के। तो टू एन है तो यहाँ पे एन एन नंबर की ये दोनों सेल्स बन जाएंगी। एन नंबर का मतलब यही है कि यहाँ पर अगर मैं छियालीस गुणसूत्र क्रोमोसोम्स थे तो यहाँ पे बेटा कुल तेईस क्रोमोसोम्स ही रह पाएंगे एक में। समझ पाए मेरी बात को, मात्र तेईस रह जाएंगे। अब वही मियोसिस के फर्स्ट के बाद में मियोसिस सेकंड फेज होता है और वहीं पर एक सेल के फिर से ये एक से दो बनाएगी। तो ये क्या हुआ, मियोसिस सेकंड फेज, ठीक है ना। ये पूरा मियोसिस अब हुआ है दोनों फेज में जाके कंप्लीट। तो अब यहाँ पर एक बात ध्यान रखेंगे, यहाँ पर नोट करने वाली बात है, मियोसिस फर्स्ट में तो सेल जब डिवाइड करती है तो उसके क्रोमोसोम्स के नंबर हाफ हो जाते हैं, बट जैसे ही मियोसिस सेकंड फेज होता है उसमें क्रोमोसोम्स के नंबर एग्जैक्ट मियोसिस फर्स्ट वाले ही रहते हैं। मतलब कि तेईस वाली थी इसमें, तो यहाँ पे भी ये तेईस तेईस रहेंगे, यानी कि एन नंबर ही रहेंगे। ये बात समझ पाए, एन एन तेईस तेईस नंबर। तो ये आपकी सेल्स बन गई। अब मैं आपको बता रहा हूँ कुछ और चीज़ें। ये जो चीज़ें आपकी यहाँ पे बनी थी ऊपर माइटोसिस होने के बाद में, तो इनको हम हम कहते हैं प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट। इन एक्चुअली क्या है, इन कोशिकाओं का ना साइज वगैरह चेंज होता रहता है, तो हम इनके नाम को भी बदलते रहते हैं। प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बोलेंगे इसको यहाँ पे आके। वहीं पर जब ये एक से दो बनाएँगे तो इनको क्या कहेंगे भैया हम, यहाँ पे इनको हमने क्या बोला, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, स्पर्मेटोसाइट्स हम बोलेंगे। और इस, इसके बाद में ये जो बने ये क्या बने आपके स्पर्मेटिड्स। अभी स्पर्म नहीं बने, देखो स्पर्मेटिड्स ही बने हैं। अब यहाँ पे क्या होगा, स्पर्मेटिड्स जो हैं ये चारों सेल्स, इनका होगा डिफ्रेंसिएशन। डिफ्रेंसिएशन मतलब इनकी जो इनका मैचुरेशन होना है तो डिफ्रेंसिएशन होगा। यहाँ पर लिखूँ मैं इसमें डिफ्रेंसिएशन एक और होता है यहाँ पर। इसके बाद में ये हर एक सेल जो है क्या बनाएगी, लाइक this, ये स्पर्म का डायग्राम बन गया, ये बनेगा स्पर्म। समझ पाए मेरी बात को? देखो दोबारा समझाता हूँ। हम पढ़ रहे हैं बेटा, बेटा स्पर्मेटोजेनेसिस, यानी कि formation of sperms from the spermatogonia is known as spermatogenesis. इसमें तीन फेज कंप्लीट इंक्लूड होते हैं, पहला मल्टीप्लिकेशन, दूसरा ग्रोथ फेज और third one is maturation phase. सबसे पहले क्या हुआ कि जो टेस्टिस की जर्मिनल सेल्स थी यानी कि स्पर्मेटोगोनिया थी, उसमें लगातार माइटोसिस होते रहे और उनकी बहुत ज़्यादा मल्टीप्लाई हो गई और वो बहुत सारी नंबर्स में इंक्रीज हो गए, तो इसको बोलते हैं प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स बन गए अभी। अब प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स जो हैं अपने अंदर बहुत सारा प्रोटोप्लाज्म ऑब्टेन करेंगे और साइज को इंक्रीज कर लेंगे, अपनी ग्रोथ करेंगे। इस फेज को बोलते हैं ग्रोथ फेज। ठीक है, ग्रोथ फेज के बाद में शुरू होता है आपका मैचुरेशन फेज। इस फेज में माइटोसिस होता है, जिसमें माइटोसिस फर्स्ट के बाद में जो आपकी दो सेल्स बनती हैं जो कि हैप्लॉइड होती हैं नेचर में, उनको हमने कहा है सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स। और इसके बाद में जब ये सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स में पूरा ये मियोसिस कंप्लीट हुआ तो ये बन गया आपके स्पर्मेटिड्स, और स्पर्मेटिड्स का डिफ्रेंसिएशन हुआ तब बनते हैं बेटा स्पर्म्स। समझ पाए मेरी बात को? कभी-कभी एक वर्ड पूछ लेता आपसे कि what is spermiation. तो स्पर्मिएशन क्या होता है? The formation of sperm from the spermatids. मेरी बात समझ पा रहे हैं? स्पर्म का इनसे बनना ही स्पर्मिएशन कहलाता है, स्पर्मिएशन कहलाता है। यानी कि इसमें क्या हो रहा है, स्पर्मिएशन में सिर्फ स्पर्मेटिड्स का डिफ्रेंसिएशन होने से स्पर्म बन रहे हैं और इस छोटे से प्रोसेस को ही हमने स्पर्मिएशन कह दिया है। कभी-कभी लोग स्पर्मेटोजेनेसिस और स्पर्मिएशन में कंफ्यूज हो जाते हैं, तो वहाँ कंफ्यूज नहीं होना है। स्पर्मेटोजेनेसिस तो पूरा ही प्रोसेस कहलाता है जिसमें कि आपके स्पर्म का बन, स्पर्म का फॉर्मेशन होना है किससे, मेल जर्म सेल से, यानी कि स्पर्मेटोगोनिया से। वहीं मैं बात करूं स्पर्मिएशन की, तो उसमें भी स्पर्म ही बनते हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ स्पर्मेटिड्स से।
ठीक है, तो ये क्या है आपका spermatogenesis. बेटा मैं आपको नोट्स भेज रहा हूँ, आप पिक खींच के आपको लिखना है। और most important, most important thing क्या है इसमें, आपको ये डायग्राम ढंग से समझना है, बनाना है, क्योंकि थ्योरी को लिखने का कोई फ़ायदा नहीं। थ्योरी तो अब तो आप लिखोगे अपनी कॉपी में पूरा डाल के हेडिंग्स वगैरह, लेकिन बेटा जो इस डायग्राम को समझ गया ना वो ढंग से पूरा आसानी से कर सकता है, उसको कभी भूलने वाला भी नहीं है। ठीक है, thank you बेटा।